नमस्कार, मैं हूं निवेदिता। चौदह फरवरी दो हज़ार उन्नीस को हुई CRPF के जवानों की शहादत को कोई भूल नहीं पाएगा। कोई भूल नहीं पाएगा कि कैसे Pulwama में भारतीय सुरक्षा कर्मियों को ले जाने वाले CRPF के वाहनों के काफिले पर आतंकियों ने आत्मघाती हमला किया था और हमले में करीब चालीस जवान शहीद हो गए थे। लेकिन उसके बाद जिस तरह से सेना ने अपने शौर्य का पराक्रम दिखाते हुए आतंकियों को airstrike के जरिए जो मुंहतोड़ जवाब दिया था, उसका लोहा पूरी दुनिया ने माना। पूरी दुनिया ने माना कि कैसे Modi सरकार आतंकवाद पर जीरो टॉलरेंस की नीति अपनाते हुए निरंतर आगे बढ़ रही है, जिसका हर लिहाज से भारत को फायदा मिला। Pulwama हमले की जिम्मेदारी लेने वाले jaish-e-mohammad संगठन के सरगना masood azhar को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर Ban करने में भारत के हाथ बड़ी कामयाबी लगी। उसके बाद फिर जो pakistan की तरफ भारत का रुख है कि जब तक pakistan आतंकवाद पर लगाम नहीं कसता तब तक भारत के साथ pakistan की किसी भी तरह की बातचीत संभव नहीं है, उस पर भी भारत का जो अडग रवैया है उसने भी भारत को दुनिया भर में अपने मजबूत इरादों पर अडिग रहने वाले देश के रूप में पेश किया है। एक और बड़ा फायदा जो pakistan में घुसकर airstrike को अंजाम देने का भारत को मिला वो है जम्मू कश्मीर के सुरक्षा हालात में लगातार सुधार होना। मंगलवार को लोकसभा में गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय ने बताया कि airstrike के बाद घुसपैठ के मामलों में पूरे तिरालीस फीसदी की कमी आई है। नित्यानंद राय के मुताबिक सुरक्षा बलों के समन्वित प्रयासों से जम्मू कश्मीर राज्य में इस साल के पहले छह महीनों में पिछले साल की इस अवधि की तुलना में सुरक्षा स्थिति में काफी सुधार हुआ है। लोकसभा में मौजूद सदस्यों को नित्यानंद राय ने बताया कि सुरक्षा बलों को आधुनिक हथियार दिए गए हैं और घुसपैठियों के खिलाफ लगातार सख्त कार्रवाई की जा रही है। इसके अलावा गृह राज्य मंत्री ने यह भी बताया कि LoC पर इलेक्ट्रिक बाड़ यानी कि एंटी इन्फिल्ट्रेशन ऑब्स्टेकल सिस्टम घुसपैठ को रोकने में एक शक्तिशाली टूल बनकर उभरा है। AIOS के लिए बिजली की जरूरत पड़ती है, जिसे पावर ग्रिड के जरिए और जनरेटर की मदद से निर्बाध रूप से पूरा किया जा रहा है। फिर नित्यानंद राय ने केंद्र सरकार की आतंकवाद पर जीरो टॉलरेंस की तारीफ करते हुए उसके लिए किए जा रहे प्रयासों के बारे में भी जानकारी दी। आतंकियों को रोकने के लिए अंतर्राष्ट्रीय सीमा और नियंत्रण रेखा पर बहुस्तरीय तैनाती, सीमा पर बाड़ लगाने के काम के साथ साथ खुफिया तंत्र को भी मजबूत किया गया है। बता दें कि इससे पहले अभी हाल ही में एक खबर आई थी कि भारत की तरफ से pakistan में घुसकर airstrike को अंजाम देने का असर pakistan और उसके अंदर पलने वाले आतंकियों पर कुछ इस कदर हुआ है कि अब धीरे धीरे आतंकी Afghanistan में अपनी पैठ मजबूत करने के लिए वहां शिफ्ट हो रहे हैं। माना जा रहा है कि jaish-e-mohammad और lashkar-e-taiyaba जैसे संगठन के आतंकियों ने Afghanistan में सक्रिय हक्कानी नेटवर्क और अफगान taliban जैसे संगठनों से हाथ मिला लिया है और Afghanistan से सटे कंधार और कुनार जैसे इलाकों में बसने की कोशिश कर रहे हैं। और वैसे भी आतंकवाद की funding पर नजर रखने वाली अंतर्राष्ट्रीय संस्था फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने मान लिया है कि pakistan आतंक को बढ़ावा देने वाले संगठनों को रोकने में नाकाम साबित हो चुका है।